दोस्तो उमीद आपको आउट सोर्सिंग का कॉंसेप्ट क्लियरली समझ आ गया होगा आउट सोर्सिंग है ना कि जब आपका काम बढ़ जाए तो आप अपना काम बाहर कॉंट्रैक्चियल बेसिस पे आउट सोर्स करते हैं स्वाल ये पैदा होता है कि आउट सोर्सिंग क्यूं और कब की जाए वो कौन से ऐसा पॉइंट आफ टाइम आता है आपके करेयर में अज़ फ्री लांसर कि आपको जरूरत पेश हाती है महसूस होती है कि आप आउट सोर्सिंग करें अप के एक एक्जामपल देखते हैं वो एक्जामपल आपको बड़ा क्लियरि समझा जाएगी जैसे आप यह वीडियो दfolg रहे हो एनुमेटेएड एक गलास है पानी बर रहा है भरी जा रहा है भरी जा रहा है रुख जा भाई रुख जा रुख जा और पानी ओवर्फ्लो कर गया ओवर्फ्लो पानी क्या हुआ जाया अगर ओवर्फ्लो पानी जाया हुआ तो किस वज़ा से हुआ तो मुम्किना वजुहात यहां पे नजर आ रही है एक पानी ज्यादा था दूसरा गिलास छोटा था तीसी आरतों के वज़ा है नहीं न अब इमेजिन के ज्या पानी यानि के जो ज्या हुआ हुआ पानी वो आपका काम था गिलास आप खुद थे यानि के आपकी इस्तदात से ज्यादा आपके होल्डिंग केपासिटी से ज्यादा काम आपको मिल गया पानी की तरह ओफलो कर गया क्योंके आपके पास कोई फिसालिटी नी थी कि आप ज़ादा पानि को ज़ादा काम को कैसे होल्ड कर सकते पैसा तो पैसा है ना कहीं से भी आ सकता ängtा काम की सूरत में और अगर आप में आपिलिटी नहीं है कि आप उसको होल्ड कर सकें तो वो ओवर्फलो हो जाएगा यानि कि आप आपर्चूनिटी लूज कर देंगे काम जाया हो जाएगा अब इमेजिन एक और सिनेरियो लेते हैं यह जो पानी भर गया है टॉप तक एक छोटे से गलास में इसके साथ मेरे पास एक जग है जिसमें आदा पानी भरा हुए अगर मैं यह गलास का पानी उठा के जग में डाल दूँ चला जा भाई चला जा चला जा जा या अभी भी जग में टॉप कपैस्टी उपर वले हिस्से में काफी जगा है गलास भी खाली हो गया और पानी भी जाया नहीं हुआ यह है वो कॉंसेप्ट जब आउटसोर्सिंग की रिकॉर्मेंट आउटसोर्सिंग की नीड आ पहुंच दिये यह पानी एक्स्ट्रा काम है जब भरने लगे तब उस जग के बारे में सोचिए पूल आफ रिस्सोर्सिंग जो आपकी मदद कर सकें पैसे लेके और आपका काम कंप्लीट कर सकें फिनिश कर सकें दोनों ही पैसे कमाएंगे जैसे इस जग में पानी की तरह सब इस पानी से मुस्तफीद हो सकते हैं क्योंकि यह जाया नहीं हुआ अगर यह जाया होता जमीन पे गिर जाता तो इनसान के तो काम नहीं आना था और चुके इसको स्टोर कर लिया गया फिसिलिटी थी कपैसिटी थी और इंतजाम किया हुआ था पानी जाया होने से बच गया इसी तरीके से अगर फिसिलिटी हो इंतजाम हो तो काम यानि के एक्स्ट्रा काम आउटसोर्स करने से आपचिनिटी लूज नहीं होती पैसा और ब्रैंड इमिज मजीद बढ़ता जाएगा क्योंके काम तो आपको ही मिला था, प्रोफाइल तो आपकी की बड़ी, फीड़बेक भी अच्छी सी आपको मिली, अरे और आपको क्या चाहिए? तो इस अच्छी के जब काम आपकी इस्तिदाद से, आपकी आपकी अबिलिटी से ज्यादा बढ़ जाए, दो ही हाथ होते हैं एक इनसान के, तो फिर ये दो हाथ, दो हाथ, दो हाथ, दो हाथ, अरे ये आठ हाथ कितना ज्यादा काम कर सकते हैं, तो आउट सोर्सिंग के बारे में तब सोचिए जब पहले वाले गलास की तरह आपको लगे के पानी जाया होने वाला है